अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Blue World City Islamabad. आज के इस वीडियो में आपको blue world city के जो स्पोर्ट्स वैली डिस्ट्रिक्ट है उसके हवाले से बताऊंगा। इसमें जो चीज़ें मेन मेन होंगी मैं पहले समराइज़ कर देता हूँ। नंबर वन के स्पोर्ट्स वैली का 360 व्यू, नंबर टू स्पोर्ट्स स्टेडियम जहाँ बन रहा है उसका 360 व्यू, नंबर थ्री कि अब जो जावा डैम रोड है, अब इसको आमतौर पर डिफेंस रोड कहते हैं बट ये डिफेंस रोड नहीं है, ये जावा डैम रोड को जाकर कनेक्ट करता है और वो चार किलोमीटर के बाद दोबारा चक्री रोड से कनेक्ट करता है। मैं एक और वीडियो बना दूंगा ग्राउंड टू ग्राउंड कि गेट नंबर वन से आप इस गेट तक आते हैं, रास्ते में कौन से पार्ट आते हैं, कौन सी डेवलपमेंट हो रही है और उसके बाद एग्जिट लेके दोबारा आप चक्री रोड पर कैसे जा सकते हैं। इस वीडियो में जो डेवलपमेंट अभी हो रही है, क्योंकि मेरे पास स्पोर्ट्स वैली का अभी मैप मौजूद नहीं है, तो मैं गूगल अर्थ पे आपको वैसे एंडिंग पार्ट में वैसे एक्सप्लेन कर दूंगा कि कौन सा पार्ट कहाँ पे लोकेट करता है। लेकिन इन जनरल भी जो डेवलपमेंट आप देखेंगे ये एटीन जुलाई 2023 की अपडेटेड फुटेज है, जिससे आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सकेगी कि blue world city में डेवलपमेंट आज की डेट में कहाँ स्टैंड करती है। राइट now जिस रोड के फुटेज देख रहे हैं, ये एंट्रेंस रोड जो आपको ब्लू कलर का गेट नज़र आता है blue world city का, उस गेट से अगर आप एंटर होते हैं तो शुरू में ऑर्बिटल एवेन्यू है, ऑर्बिटल एवेन्यू से आप जनरल ब्लॉक में आते हैं, जनरल ब्लॉक से आगे आप स्पोर्ट्स वैली उसमें overseas block and sports valley block में आते हैं और वहाँ से आप स्टेडियम रोड को कनेक्ट करते हैं। स्टेडियम रोड से एग्जिट लेके इस रोड के थ्रू आप जावा डैम रोड पर जा सकते हैं। और इस गेट के सामने ये जो आपको अभी फिजिकल गेट नज़र आ रहा है, ये जावा डैम रोड का गेट है। इसके ऑपोजिट साइड पे जो है वो बेसिकली blue world city ही की लैंड है और ये पीछे आपको जो पहाड़ नज़र आ रहे हैं ये जरार कैंप है और जरार कैंप आपको पता है कि अडियाला रोड फेसिंग है। अब blue world city basically Adiala road और चक्री रोड को मिनिमल डिस्टेंस से कनेक्ट करेगा। आप कह लेंगे हार्डली टेन मिनट्स की ड्राइव होगी अगर आप अडियाला रोड पे हों। आज की डेट में आप आते हैं लेट्स से जी चक्री रोड पे, चक्री रोड का एंडिंग पार्ट वो भी blue world city जहाँ पे है ना, चक्री रोड, यहाँ से चक्री इंटरचेंज आठ किलोमीटर दूर है, तो यहाँ तक अगर आते हैं तो आपको घंटा कहीं नहीं गया हुआ, घंटे का डिस्टेंस आपका मिनिमम है। लेकिन जब ये रोड बन जाएगा, रोड नेटवर्क कंप्लीट होगा, तो ये डिस्टेंस कट होके मिनिमल हो जाएगा, तब ये डिस्टेंस आपका अप्रॉक्सीमेटली टेन मिनट्स मैक्स होगा, इससे ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होगा। राइट now जो गेट की फुटेज आप देख रहे हैं, इस गेट के साथ जो आपको रोड नज़र आ रहा है, मैं बाद में जैसे मैंने पहले बात की मैं एक्सप्लेन कर दूंगा ये जावा डैम रोड कहाँ से कनेक्ट करता है। अब ये संगराल गांव के साथ से आगे जब मूव करते हैं आप, तो आप जब स्पोर्ट्स वैली में आते हैं तो यहाँ पे जितनी आपको लैंड नज़र आ रही है, अभी राइट साइड पे जितनी लैंड है सारी शोएब अख्तर इनक्लेव की लैंड है। शोएब अख्तर लैंड इनक्लेव की लैंड इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि रिसेंटली जब कतर में एक इवेंट हुआ था तो इंटरनेशनल क्रिकेटर्स जितने हैं, अब शोएब अख्तर आप कह लें, फिर पाकिस्तानी क्रिकेटर्स में कह लें आप मिसबाह उल हक कह लें, फिर उसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेटर्स में पॉल कॉलिंगवुड, फिर आप New Zealand cricketer Ross Taylor, Brendon McCullum, इन सब के लिए सोसाइटी यहाँ पे विलास बना के उन्हें गिफ्ट करेगी, यानी गिफ्ट के तौर पे उनके होंगे विलास और फ्यूचर में वो आके अपने विलास का खुद इनाग्रेशन करेंगे। ये है blue world city की रियलिटी। अब बात करते हैं जी blue world city के दो पॉइंट्स स्पोर्ट्स वैली के स्पेसिफिकली, एक है लिविंग और दूसरा है investment. Living point of view से तो blue world city शायद अभी आने वाले तकरीबन तीन चार साल में लिवेबल हो जाए, क्योंकि जो लैंड है blue world city की अच्छी बात यह है कि इनके पास लैंड बेतहाशा मौजूद है।
जब लैंड मौजूद है तो better late than never development कहीं ना कहीं हो ही जाती है। क्योंकि शुरू में Blue World City ज़ाहिर सी बात है चक्री रोड पर जब आया था तो इतना नहीं था, इवन तो मैं भी इसको क्रिटिसाइज़ करता था कि डेवलप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पहले इससे पहले दस बारह सोसाइटीज़ वाले पैसा लेके भाग गए थे, तो that was not new, क्योंकि उनके डेवलपर्स की कोई हिस्ट्री नहीं थी। जैसे डी एच ए के डेवलपर्स की हिस्ट्री है, जैसे फैसल टाउन के डेवलपर्स की हिस्ट्री है, जैसे सी एस सी के डेवलपर्स की हिस्ट्री है, तो इनकी हिस्ट्री नहीं थी। तो डेफिनेटली इन्होंने अपने मार्क ज़मीन पर छोड़ा है in the form of development, in the form of procurement of land, in the form of horse mascots, in the form of आप कह लें जो कॉलेज बनाया है कैडेट कॉलेज। तो अब ये इस तरह के मजीद जो वेंचर्स हैं वो लेके आ रहे हैं। इस स्पोर्ट्स वैली के ऑपोजिट साइड पे जो लैंड आपको नजर आ रही है, जो रोड है, रोड के लेफ्ट साइड वाली जो लैंड है, ये तो राइट साइड वाली लैंड सारी जो ब्राउन हुई हुई है ये शोएब अख्तर इनक्लेव है। लेफ्ट साइड वाली जो लैंड आती है इसकी, वहाँ पे आपको टॉर्च होटल जो कतर में बना हुआ है स्टेडियम के बिल्कुल पास, उसका रेप्लिका होगी। प्लस स्टेडियम जो होगा वो पाकिस्तान का लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम होगा with the average capacity of fifty five thousand person sitting in one go, यानी एक टाइम पे पचपन हज़ार लोग उस स्टेडियम बैठ सकते हैं। तो फ्यूचर में रावलपिंडी इस्लामाबाद के जितने बड़े जलसे होंगे मोस्ट प्रोबेबली इसी स्टेडियम में होंगे, या जितने बड़ा क्राउड पुल होगा मैचेस की वजह से या वैसे भी वो इसी स्टेडियम में होगा। तो ये स्टेडियम की अच्छी बात है। अब लूप रोड की बात करें तो लूप रोड में बाद में गूगल पे कैलकुलेट कर लूँ कितने किलोमीटर का है, अप्रॉक्सीमेट सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ये पार्ट इसका लूप रोड का बन चुका है। रिमेनिंग जो पार्ट है थर्टी परसेंट वो मेरे ख्याल में आने वाले छः महीने साल में बन जाएगा। अब Blue World City ने इस वक्त जो साइट की डेवलपमेंट है ना, इसमें पोजेशन के लिहाज से इनकी स्पीड थोड़ी बेहतर है एज़ कम्पेयर टू इन्वेस्टमेंट वाले लोगों से। इन्वेस्टमेंट अगर आपने करनी है Blue World City में तो मेक श्योर आपका माइंड फ्रेम कम अज़ कम पाँच से सात साल का हो। इससे पहले आप Blue World City से को बहुत बड़े नंबर्स एक्सपेक्ट ना करें। उसकी एग्जांपल Blue World City में लॉन्च होने वाला पहला सात लाख का प्लॉट जो general block में था, आज वो प्लॉट जो है वो आपको अच्छे खासे प्रॉफिट मिलता है, डेवलप है, पोजेशनेबल है, उसको पाँच साल लगे हैं। तो आज दो हज़ार तेईस से कैलकुलेट करते हैं इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बहुत फिजिबल है। यानी आप सिर्फ सोचें कि पाँच सौ डॉलर से आप प्लॉट बुक कर सकते हैं और पाँच सौ डॉलर के बाद आपकी पंद्रह डॉलर या सोलह dollar I think per month installment बनती है, keeping in mind the current forex rate of Pakistan. आज की डेट में तीन सौ रुपये तकरीबन डॉलर है, तो पौने तीन सौ रुपये का। तो इस रेट पर देखा जाए तो आपको पंद्रह dollar in a month save करना, that is fifty cents per day. मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा आसान नहीं हो सकता बताना कि आप फिफ्टी सेंट्स पर डे अगर सेव करते हैं तो you can buy a plot in Blue World City Islamabad, that too with the price tag of one hundred fifty thousand rupees down payment, एक लाख पचास हज़ार डाउन पेमेंट, एंड रिमेनिंग जो पेमेंट प्लान है वो आपका चार साल का है। और बाद में आप मुख्तलिफ डिस्काउंट भी अवेल करते हैं in the form of A P Rs, in the form of different methods, merging की फॉर्म में, तो आपको वो डिस्काउंट भी अवेल होते हैं। तो जो बीस लाख का प्लॉट है ये आपको जाके मुश्किल से पंद्रह एक लाख का पड़ेगा, और इसमें पंद्रह लाख के प्लॉट में आपका एक ग्राउंड पर कंक्रीट एसेट बन जाएगा। जो आप फुटेज देख रहे हैं इसी जगह पे आके आपका Blue World City पे कंक्रीट एसेट होगा, जो फ्यूचर में आज से पाँच साल बाद दो हज़ार अट्ठाईस की अगर बात करें तो ये एरिया आपको आबाद नज़र आएगा। अब चूँकि ऑफिशियली मैं Blue World City की जितनी साइट की वीडियोज़ हैं वो पोस्ट किया करूँगा, तो इसमें आपको साइट के हवाले से जितनी अपडेट्स हैं वो मैं प्रोवाइड करता रहा करूँगा। अब मैं जो लास्ट वीडियो पोस्ट की थी उसमें मेंबर्स का मेरे पास एक जो मेजर क्वेश्चन था that was कि blue world city की मैं प्रॉपरली हर एक ब्लॉक की स्पेसिफिकली ओवरसीज सेक्टर 13, 14, 15, 16, 17 की वीडियो बनाऊं, इसके अलावा general block के वीडियोस। अब ये जो सेक्टर्स हैं, मैं अब ज़ाहिर सी बात है Blue World City को स्टडी कर रहा हूँ बेसिकली कि इसमें कितने सेक्टर्स डेवलप हुए हैं। मेरा ख्याल है इस वक्त ज़मीन पर जो सही एग्जिस्ट करते हैं सेक्टर्स, वो सेक्टर्स जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ general block है और overseas block partially and this sports valley. Water front block की मैं बनाऊंगा बाद में वीडियो, वो एक सेपरेट टेरिटरी है, उसकी भी मैं पोस्ट कर दूंगा वीडियो, तो आपको अंडरस्टैंडिंग मिल सकेगी। राइट now sports valley के राइट साइड पे जिसमें एक्सप्लेन किया था, जो रोड आपको नज़र आ रहा है, ये रोड वापस चक्री रोड पे जाता है। चक्री रोड पे दोबारा जहाँ से आगे लेफ्ट साइड में मुड़ते हैं तो दोबारा Blue World City की तरफ जा सकते हैं। तो Blue World City का इस वक्त काफ़ी ज़्यादा बड़ा एरिया जो है वो प्रोक्योर्ड फॉर्म में आपको ज़मीन पे नज़र आता है। अब मैं दोबारा ऑर्बिटल एवेन्यू के थ्रू आपको थोड़ा स्टेडियम के लूप दिखाता हूँ कि स्टेडियम की डेवलपमेंट क्या है। अब ये जो आपको राउंड अबाउट क्रिकेट स्टेडियम के चारों तरफ रोड नज़र आ रहा है, ये रोड जो है ये इस रोड और स्टेडियम के अंदर वाले रोड के दरमियान में एटलीस्ट कोई बारह बारह सौ फुट, चौदह चौदह सौ फुट का फ़र्क है, चौदह सौ फुट का। इसमें सोसाइटी जो बाद में हाई राइज कमर्शियल या इस तरह की चीज़ें या होटल रिजॉर्ट्स या अपार्टमेंट्स इस तरह की चीज़ें लॉन्च करेगी। सेंटर में पचपन हज़ार कनाल का सोसाइटी का अपना स्टेडियम होगा। जब ये स्टेडियम कंप्लीट होगा तो डेफिनेटली अपनी मिसाल आप होगा। Let's wait for that day कि ये स्टेडियम कब कंप्लीट होता है। लेकिन राइट now अगर पिंडी इस्लामाबाद के डोमेन में देखा जाए, the booking with the minimum price, the booking with the minimum down payment and the booking with the least price and most development is Blue World City, जो आपको फिजिकली ग्राउंड पे देखने को मिलती है आज की डेट में फिजिकल 18 जुलाई 2023 को। अब वाटर फ्रंट ब्लॉक के बारे में एक और सवाल है यहाँ पे कि वाटर फ्रंट ब्लॉक जो है उस इस ब्लॉक से पहले लॉन्च हुआ था। I think वहाँ पे जो रेट था सत्रह लाख पचास हज़ार था, एक लाख पचहत्तर हज़ार डाउन पेमेंट थी। अब वाटर फ्रंट ब्लॉक जो है वो स्पोर्ट्स वैली से पीछे है डेवलपमेंट में। मैं जब मैं overseas block के वीडियो बना रहा था तो overseas block से अगर आप फ्लाई करते हैं तकरीबन पाँच हज़ार फुट अपने वेस्ट पे अपोजिट साइड पे, तो आपको वहाँ पे वाटर फ्रंट की फुटेज मिलती है, जो मैं आगे वाले किसी वीडियो में इंशाल्लाह शेयर कर दूंगा ताकि मेंबर्स को वाटर फ्रंट के लिहाज से भी अपनी अपडेट्स मिल सके। ये तो होगी एक्चुअल साइट फुटेज। अब देखते हैं गूगल अर्थ लोकेशन पे ये एरिया कौन सा था, कितना डेवलप हुआ है, और उस लिहाज से मैं बाकी चीज़ें वीडियो में हाईलाइट कर दूंगा। इस वक्त हम इसमें Blue World City का जो मैप है वो देख सकते हैं, और मैप स्पेसिफिकली general block है। अब मैं अगर स्टार्ट करूँगा, मैं किस पार्ट से एंटर हुआ था, इस पॉइंट तक जाने के लिए स्पोर्ट्स वैली के मैं पहले रोड का डिस्टेंस मेजर कर देता हूँ ताकि मेंबर्स जिनके प्लॉट्स हैं यहाँ पे उनको अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि एक्चुअली उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। राइट now ये एंट्रेंस गेट है, इस एंट्रेंस गेट से आप एंटर होते हैं, आप इस रूट को फॉलो करते हैं, इसे ऑर्बिटल एवेन्यू कहते हैं, जिसके राइट और लेफ्ट साइड पे सारे कमर्शियल्स हैं। ये हॉर्स मैस्कट की एग्जांपल आपको बहुत बेहतर पता होगी कि हॉर्स मैस्कट्स कहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, क्योंकि इस पार्ट तक मेंबर्स का काफ़ी ज़्यादा फुटफॉल है, बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे आते जाते हैं। अब ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, जिस जगह से अभी मैं रोड ड्रॉ कर रहा हूँ, ये पार्ट का नाम है Blue World City water theme park. अब इस पार्ट से आगे कंटिन्यू करते हैं।
तो ये बुर्ज अल अरब का रेप्लिका आ गया। यहाँ तक जो पार्ट है सारा, ये जो लेफ्ट साइड स्पोर्ट्स गाला आपको नज़र आ रहा है, सामने बुर्ज अल अरब का रेप्लिका है, ये सारा एरिया जो 1.66 किलोमीटर का है, इस सारे एरिया में सिर्फ कमर्शियल है। और अगर मैं इसकी यहाँ पे यहाँ तक रोड की विड्थ एक्सप्लेन करूँ कि रोड की विड्थ कितनी बनती है, तो that width is around 186 feet, जिसमें आपका सेंटर में ये 120 फुट का रोड होगा, बाकी इन, इन प्लॉटों के लिए पार्किंग और प्लस जो यहाँ पे कमर्शियल एवेन्यू है उसके लिए पार्किंग होगी। अच्छा, वापस जाते हैं इस पॉइंट पे आके आपका कमर्शियल एवेन्यू से आके रेजिडेंशियल पार्ट शुरू होता है। अब ये जो पार्ट आपका नज़र आ रहा है ये सारा आपका general block है। ये राइट साइड सारा जो है सोसाइटी में इस पॉइंट तक जहाँ तक मैंने आपको रोड का नेटवर्क ड्रॉ किया है, इस पॉइंट का नाम है 2.33 किलोमीटर पार्ट बनता है। यानी पहला रिहायशी प्लॉट आपका जो आता है वो तकरीबन आपका सवा दो किलोमीटर के बाद आके general block में शुरू होता है। ये जिस पार्ट के सामने मैंने अभी रोड ड्रॉ किया हुआ है, इस पॉइंट का नाम है फोर्सेस कैडेट कॉलेज, जो इस वक्त मुकम्मल ऑपरेशनल है और इसकी जो ये वाली बिल्डिंग है इसका नया स्ट्रक्चर अभी बन रहा है। यहाँ से आप एंटर होते हैं तो आप general block में आ जाते हैं और general block के डिफरेंट सेक्टर्स हैं जो पीछे तक जाते हैं। अब अगर देखा जाए टेक्निकली तो ये जो सेक्टर्स बनते शुरू में, ये सारे यहाँ पे पचास बाई नब्बे और पचहत्तर बाई एक सौ बीस यानी कनाल और दो कनाल की बुकिंग्स हैं और ये blue world city का सेक्टर फाइव बनता है। इसके अपोजिट साइड पे यहाँ पे जो ये साइड है ये सेक्टर थ्री है, फिर सेक्टर वन है, सेक्टर टू, जो सेक्टर वन है, सेक्टर टू है, सेक्टर थ्री है और sector 4 इस तरफ आता है और सेक्टर फाइव इस तरफ आता है। तो जो पहले जो पांच सेक्टर्स हैं वो इस पॉइंट तक आपके कंप्लीट हो जाते हैं। ये हो गया 2.33 किलोमीटर चकरी रोड से अंदर आने के बाद। अब यहाँ से आप आगे जाते हैं फोर्सेस कैडेट कॉलेज से, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे आके जो अगला राउंड अबाउट आपको नज़र आएगा, यहाँ पे आके general block ख़त्म हो जाता है। यानी कि इस पॉइंट पे आके आपको गेट नज़र आएगा, ये गेट लगा हुआ है, ये general block की प्रीमिसेस यहाँ पे ख़त्म हो गई हैं। अब यहाँ से overseas block and water front, overseas block and sports वाली जो ब्लॉक है उनकी प्रीमिसेस का आगाज़ हो चुका है। अब ये पॉइंट है 3.90 किलोमीटर, तो चार किलोमीटर के बाद आपका blue world city entrance gate number one, जो आपको फ्लैगशिप गेट नज़र आता है blue world city का, जो कि चकरी रोड पे ये बना हुआ है, इस गेट से तकरीबन आप चार किलोमीटर अंदर आके आप स्पोर्ट्स वैली और overseas block को एक्सेस कर पाएंगे राइट now. ये एक्चुअल फैक्ट्स एंड फिगर हैं, कोई इसको डिनाई कर भी नहीं सकता वैसे। अच्छा, इस पॉइंट से आप आगे जब अंतर होते हैं तो ये सारा जो अंदर वाली साइड पर रोड आता है ये सारा overseas block है। और जो मैं संगराल गांव का जिक्र कर रहा था वो ये गांव है इस तरफ। अब ये संगराल गांव के साथ जो आपको ये वाला पार्ट नज़र आ रहा है, इस पॉइंट तक blue world city की डेवलपमेंट हुई है। इसकी इनफैक्ट मेरे पास फुटेज भी है, मैं आगे शेयर भी कर दूंगा कि ये वाला सारा एरिया डेवलप्ड है। अब इसी गाँव से, इसी पॉइंट से आगे जाते हैं संगराल से, तो ये सारा राइट साइड सारा आपका ओवरसीज़ रहेगा, जहाँ पे आपको कर्जर नज़र आ रहा है ये सारा आपका overseas block है, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगी। अब इधर से आप लेफ्ट मुड़ते हैं तो आपका सारा स्पोर्ट्स वैली शुरू हो गया है। अब स्पोर्ट्स वैली के चूँकि ये आउटर रोड जो है ये कंप्लीट नहीं है, लेकिन जो इनर रोड है, ये जो अंदर वाला रोड है ये कंप्लीट है, मतलब इसमें कारपेटिंग हुई हुई है। इनफैक्ट आपने लास्ट वीडियो अगर देखी है तो वो पार्ट इस पार्ट इस राउंड से राउंड बोर्ड से होके आप आगे जाते हैं। अच्छा, इस राउंड बोर्ड से गुजर के आप इस पॉइंट तक आते हैं।
और जो अभी आपने वीडियो का स्टार्टिंग पॉइंट देखा था वो ये वाला पॉइंट था, और यहाँ से फ्लाई करके ड्रोन जो है वो इस तरफ जाता है। जो मेन आपका ये जावा डैम रोड है, जिसके मैंने अपोजिट साइड पे कुछ पार्ट बताया था आपको कि यहाँ पे जो ज़मीन है वो भी blue world city के पास है। और यहाँ से फिर अगर आउटर टेरिटरी में देखें तो पीछे ये जो पहाड़ आते हैं उनके पीछे ये जरार कैंप है। यानी blue world city की प्रोक्योरमेंट अब इस तरफ ढोक शेर वाली साइड पे इस तरफ चल रही है, और यहाँ से आगे जरार कैंप से होते हुए आप अडयाला रोड को एक्सेस करेंगे। तो अडयाला रोड पर इस पॉइंट से अगर आप इस पॉइंट तक आते हैं इन टुडेज़ डेट, यानी कि ये इस ये पॉइंट स्टार्टिंग है और ये पॉइंट स्टार्टिंग है, इस पॉइंट तक आते हैं तो आपको एक्चुअल जो टाइम लगता है तकरीबन घंटे का लगता है, यानी कि आप ऊपर से घूम के आते हैं। लेकिन इसके बाद ज़ाहिर सी बात है जब ये ऑपरेशनल होगा तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे बहुत बड़ा एडवांटेज मिलेगा। अब ये जो आपका जावा डैम रोड है, इससे दोबारा आप एग्जिट लेके ना, ये आप देख रहे हैं कि ये दोबारा चक्री रोड है, ठीक है। अब ये चक्री रोड है, साथ साथ जा रहा है, इस इस पॉइंट से एग्जिट लेके आप हार्डली चार किलोमीटर के बाद यहाँ पे आ सकते हैं। ये आपका टोटल जो मैंने बॉक्स ड्रा किया चक्री रोड से ये पार्ट के दरमियान में जो रोड आपको नज़र आ रहा है जो मैंने ड्रॉ किया है, ये जो येलो लाइन लाइट सी है चक्री रोड की लाइन है, और इसकी अपोजिट साइड पे ये सारा general block है इस रोड के। तो ये सारा overseas block है, ये general block है, ये स्पोर्ट्स वैली ब्लॉक है। और जो फुटेज आपने वीडियो में देखी है सारी वो जिस ब्लॉक की है उस वो मैं ये दिखाता हूँ। अब यहाँ तक तो क्लियर हो गया। खैर 7.42 किलोमीटर का रोड नेटवर्क है जो सोसाइटी के पास आज की डेट में मौजूद है फिजिकल फॉर्म में, जो आपको कोई ग्रे स्ट्रक्चर नहीं है। Minimum road width 120 and maximum 186 ये इस वक्त एग्जिस्ट करता है। तकरीबन साढ़े सात किलोमीटर का road network, that is not bad in terms of the prices of the society, कोई बुरा बुरी बात नहीं है इतना ज़्यादा डिलीवर करना। अच्छा, फिर इस रोड से आप आगे देखते हैं जो आपने ये वाला सारा एरिया देख रहे हैं, ये स्पोर्ट्स वैली का शुएब अख्तर इनक्लेव का पार्ट है। यहाँ पे कुछ आपको नई इंस्टॉलेशंस भी नज़र आती हैं जो आपको जैसे को ब्रिज की लूप होती है ना, इस तरह नज़र आती हैं, वो इस पार्ट में बन रही हैं। और ये सारा एरिया जो है इस तरफ जाते रहें जावा डैम के साथ साथ, ये थोड़ा सा पार्ट है जो सोसाइटी के पास प्रिक्योर्ड नहीं है, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है ये किसी और के पास है। इनफैक्ट अगर मैं यहाँ पे वापस आऊँ गेट पे, ये गेट नंबर वन हो गया आपका, सॉरी गेट नंबर वन ये है, ये आपका बीच में अब्दुल्ला सिटी आ जाता है, ये आपका आ जाता है जी गेट नंबर टू जो अभी साइट पे मुकम्मल हो गया है, इसके ऑपरेशन होना है बस। आगे ये ये गेट आपको नज़र आ रहा है, ये सारे का सारा एवलॉन सिटी है। तो ये जो लैंड है सारी बेसिकली इस पॉइंट से लेके आगे तक फेसिंग चक्री रोड, ये लैंड यहाँ पे जो है एवलॉन सिटी के पास है, जो पीछे तक यहाँ पे कनेक्ट होती है। एंड ये वाला सारी जो लैंड आपको नज़र आ रही है ये Faisal town Chaudhry Abdul Majeed group Z M group के पास है। तो ये blue world city की जो नेबरिंग है वो एक तरफ से आपको नेबर में नॉर्थ साइड पे अगर देखें, मैं मैं आपको सही ड्रॉ करूँ, नॉर्थ साइड ऊपर वाली साइड पे देखें तो आपका एवलॉन सिटी आ जाएगा, ईस्ट साइड पे पूरा blue world city है, यहाँ पे सारा ये वाटर फ्रंट ब्लॉक है, इस तरफ बन रहा है वाटर फ्रंट ब्लॉक, ठीक है। ये सारा वाटर फ्रंट ब्लॉक है जो आप एक्सेस करेंगे इस रोड से सीधा आते हुए। ये आपका रोड है, ये इस रोड ने आके सीधा कनेक्टिविटी प्रोवाइड करनी है इस पार्ट को, ये सारा वाटर फ्रंट ब्लॉक है, ठीक है। तो ये इस तरफ अगर आप वापस आते हैं, ये sports valley, sports valley block में इस तरफ चौधरी अब्दुल मजीद की ज़मीन, इस तरफ एवलॉन सिटी, ऑपोजिट साइड पे सारा स्मार्ट सिटी, ठीक है। और इस तरफ से जाएं तो आपका अडियाला रोड, अडियाला रोड पे आके रूडन एनक्लेव। तो ये सारा एरिया जो है इसको भरने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चार से पाँच साल के एवरेज टाइम फ्रेम अगर कंसिडर करते हैं, इतना टाइम फ्रेम माइंड में रखते हैं, तो इतने टाइम बाद ये एरिया आपको बहुत ज़्यादा भरा हुआ नज़र आएगा। अगर बात करें एक्चुअली जहाँ पे ग्राउंड पे बहुत काम हुआ है, उसमें एक तो ये रोड नेटवर्क है जहाँ तक बना है, फिर जनरल ब्लॉक और forces cadet college. Blue world city इंतजामिया की अच्छी बात ये ना कि इनको अपनी मार्केटिंग कैंपेन ज़िंदा रखनी आती है। ये देखें फोर्स मैस्कट जो है ये यूजलेस है, इनका कोई काम नहीं है, बट इसकी वजह से blue world city पूरी दुनिया में जाना जाता है क्योंकि इसका गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर है। सेकंड इज़ बुर्ज अल अरब का रेप्लिका, डेफिनेटली जिन्होंने दुबई विजिट किया हुआ है उनको बुर्ज अल अरब का पता है। वाटर थीम पार्क जो बहुत बड़ा थीम पार्क होगा फ्यूचर में जाके, ये आपको एडवांटेज मिलेगा। फिर उसके बाद जनरल ब्लॉक में फोर्सेज कैडेट कॉलेज, डेफिनेटली यहाँ पे आप उम्मीद कर सकते हैं कि आप पे काफ़ी ज़्यादा फुटफॉल पुल करेंगे। फिर ये सरीन विलास, अगर मैं विलास का नंबर काउंट करूँ, one two three four five six seven eight nine and ten, ten twenty thirty, thirty villas पाँच मरला के यहाँ बने हुए हैं, इधर से काफ़ी क्राउड पुल होगा। इस प्रोजेक्ट का मुझे नाम नहीं पता, आई थिंक मैं मैप पे देखता हूँ कि ये आई थिंक मॉस्क का प्लॉट है या कोई कमर्शियल का प्लॉट है, लेकिन लेट्स सी बाद में क्या बनता है। ये प्लॉट पे भी आई थिंक कमर्शियल का प्लॉट है साढ़े तीन मरला का, जिस पे अभी स्ट्रक्चर बन रहा है। टोटल थर्टी घर ये हो गए। फिर मेन बुलेवर्ड पे एक स्ट्रक्चर ये, एक स्ट्रक्चर ये, चार चार कनाल के दो कमर्शियल, फोर्सेज कैडेट कॉलेज, फिर आते हैं बुर्ज अल अरब का रेप्लिका। तो चार major high rise, sports avenue, दो हॉर्स मैस्कट्स एंड थर्टी विलास ये, और कुछ मेंबर अपने प्राइवेट विलास स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन। फिर ये भी कोई बिल्डिंग बन रही है, इसका मुझे मैप पे देख लेता हूँ क्या है यहाँ पे। यहाँ पे मैप पे कुछ शो नहीं हो रहा, आई थिंक सोसाइटी ने कोई यहाँ पे मैप की चेंजेस की हैं, तो जब चेंजेस क्लियर होंगी तो मैं आपको दोबारा अपडेट कर दूंगा। बल्कि इस मैप पे ये राउंड अबाउट के ना बिल्कुल कॉर्नर पे आता है, लेट्स सी कि इसमें क्या नहीं, ये मैप पे चीज़ें डिक्लेयर्ड नहीं है, ये जब चीज़ें शो होंगी, ये मेरे में overseas block का कोई स्टार्टिंग पॉइंट होगा। ये पीछे जाके सारा वाटर फ्रंट ब्लॉक है और इस तरह सारा जनरल ब्लॉक के बाद ये आगे आके पास overseas block जो अभी ज़मीन पे चीज़ें डेवलप हो रही हैं। तो ये ओवरऑल blue world city का गूगल अर्थ लोकेशन की एक्सप्लेनेशन थी। ऑपोजिट साइड पे भी यहाँ पे blue world city आ रहा है एंड मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे भी जा रहा है। तो जब मेन एवेन्यू फ्यूचर में जाके आप अगर मैप को जूम आउट करें तो इस तरफ से शुरू होगा रोड एम टू के ऊपर से होता हुआ सिहाल, सिहाल से अपोजिट साइड पे ये सारा संगराल, संगराल से होते हुए अडियाला रोड। तो ये शेख ज़ैद ज़ैद एवेन्यू की तर्ज पे रोड बनेगा जो फ्यूचर में अडियाला को जाके एम फोर्टीन से कनेक्ट करेगा। तो ये है आज की डेट में आपका blue world city. तो जिन मेंबर्स के पास यहाँ पे इन्वेस्टमेंट थी, होपफुली उन्हें काफ़ी हद तक क्लैरिटी आ गई होगी कि उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है।
Well viewers, this was it from today. मैंने ट्राई किया कि Blue World City में जितना भी स्पोर्ट्स वैली में जितनी चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ या फिजिकली जो विटनेस कर सकते हैं, मैं विटनेस कर सकता हूँ, तो मेंबर्स भी ज़ाहिर सी बात है विटनेस कर सकते हैं कि एक्चुअली 18 जुलाई 2023 तक साइट पे कितनी डिलीवरेंस हुई है और आने वाले दिनों में आप क्या रिजल्ट्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं Blue World City Islamabad से, जो कि एक्सपेक्टेड बहुत अच्छे रिजल्ट्स होंगे। अगर आप Blue World City में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें zero triple three double one two seven five four two. अगर आप हमारी वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं तो W W W dot Makaan Solutions dot com. आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। रिजवान चीमा को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।